नमो बुद्धाय। आज हम बात करेंगे बौद्ध धर्म की चार संगीतियों के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद चार बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया था और इन्हीं संगीतियों से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं बौद्ध धर्म की चार संगीतियां। तो चलिए शुरू करते हैं बौद्ध धर्म की पहली संगीति के साथ। तो अगर हम बात करें बौद्ध धर्म की पहली संगीति के बारे में, तो सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि पहली संगीति का आयोजन कहाँ पर किया गया था, जगह का नाम आपको पता होना चाहिए। तो बौद्ध धर्म की पहली संगीति बुलाई गई है राजगृह में, और राजगृह में भी अगर आप लोगों से पूछा जाए एग्जैक्ट कहाँ पर, तो राजगृह में है व्यवहार पहाड़ियां। राजगृह में व्यवहार पहाड़ियों में, और एग्जैक्ट जगह वहां पर क्या रहेगी, तो वो रहेगी सप्तपर्णी गुफा। सप्तपर्णी गुफा। तो बौद्ध धर्म की पहली संगीति राजगृह में व्यवहार पहाड़ियों में सप्तपर्णी गुफा में बुलाई गई थी। इसके अलावा आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस संगीति के अध्यक्ष कौन हुआ करते थे। तो पहली बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की है पूर्ण महाकश्यप ने। पूर्ण महाकश्यप रहेंगे इस संगीति के अध्यक्ष। और जब ये पहली संगीति बुलाई गई थी तो इस टाइम पर शासक कौन हुआ करते थे, ये किसके संरक्षण में पहली बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया है। तो पहली बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया है हर्यंक वंश के शासक हुआ करते थे जिनका नाम है अजात शत्रु। कौन है ये अजात शत्रु? तो ये है बिंबिसार के बेटे। और कौन से वंश से रिलेटेड ये रहेंगे, तो ये रहेंगे यहाँ पर हर्यंक वंश से रिलेटेड। और अगर हम बात करें पहली संगीति के दौरान खास बात क्या रहेगी, तो इसी संगीति के दौरान महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं को संकलित किया गया है। और कौन से पिटक यहाँ पर लिखे गए हैं, तो पहली संगीति के दौरान ही लिखे गए हैं सुत्त पिटक और साथ ही साथ विनय पिटक। अब यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि सुत्त पिटक किसने लिखा है, तो सुत्त पिटक को लिखा गया है महात्मा बुद्ध के प्रिय शिष्य आनंद के द्वारा, जबकि जो विनय पिटक था इसे लिखा गया है महात्मा बुद्ध के प्रधान शिष्य के द्वारा जिनका नाम रहेगा यहाँ पर उपाली। तो पहली संगीति के दौरान ही सुत्त पिटक और विनय पिटक लिखे गए हैं, जिन्हें लिखा है आनंद और उपाली ने। इसके अलावा आप लोगों ने ध्यान रखना है कि पहली संगीति के दौरान ही महात्मा बुद्ध के सारथी हुआ करते थे जिनका नाम है चन्ना, या इन्हीं को छंदक भी बोलते हैं। तो इसी संगीति के दौरान चन्ना या छंदक को ब्रह्मदंड दिया गया था और ये जो ब्रह्मदंड है ये बौद्ध संघ का सबसे बड़ा दंड माना जाता था। इसके अलावा इस पहली संगीति में कुल मिलाकर 500 सदस्य उपस्थित हुए थे, जिसकी वजह से पहली संगीति को क्या बोला जाता है, पंचशतिका बोला जाता है। और अब लास्ट पॉइंट जो आपने पहली संगीति के बारे में ध्यान रखना है वो ये कि पहली संगीति का आयोजन कब हुआ था। तो महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के तीन महीनों के बाद पहली संगीति बुलाई गई थी। और कब पहली संगीति का आयोजन किया गया है, तो पहली संगीति का आयोजन किया गया है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में।
कब ये बुलाई गई है? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में पहली बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दूसरी बौद्ध संगीति के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो आपकी दूसरी बौद्ध संगीति से पूछे जा सकते हैं। तो दूसरी संगीति जो बुलाई गई थी ये पहली संगीति से पूरे सौ साल के बाद, यानी कि पहली बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, तो दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन कब होगा? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में होगा। तो दूसरी बौद्ध संगीति कब बुलाई गई है? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में बुलाई गई है। अब कहाँ पर बुलाई गई है ये दूसरी बौद्ध संगीति? तो ये बुलाई गई है वैशाली के चुलवग में, वैशाली के चुलवग में, और यहाँ पर आपने लिख लेना है एग्जैक्ट वालुका राम बिहार में। कहां पर बुलाई गई है? तो वालुका राम बिहार में बुलाई गई है। इसके अलावा इस सेकंड संगीति की अध्यक्षता किसने की है? तो सेकंड संगीति के अध्यक्ष रहेंगे सावक मीर। किसने की है दूसरी बौद्ध संगीति की अध्यक्षता? सावक मीर ने की है। फिर शासक कौन हुआ करते थे जब दूसरी संगीति का आयोजन किया गया है? तो यहाँ पर शासक रहेंगे कालाशोक। और ये जो कालाशोक है इन्हीं को काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। और ये कौन से वंश से रिलेटेड रहेंगे? तो ये रहेंगे यहाँ पर शिशुनाग वंश के। तो कालाशोक या काकवर्ण के टाइम पर ही दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। अब इस संगीति में खास बात क्या रहेगी कि इसी संगीति के दौरान बौद्ध भिक्षुओं में कुछ सिद्धांतों को, कुछ नियमों को लेकर मतभेद हो जाता है। और मतभेद क्या था यहाँ पर? पहले की अगर हम बात करें तो बौद्ध भिक्षुओं को दोपहर के बाद सोने की परमिशन नहीं होती थी और साथ ही साथ वो छाछ नहीं पी सकते थे। अगर उनको कोई सोने चांदी का दान दे रहा है तो बौद्ध भिक्षु उस दान को भी नहीं ले सकते थे। इसके अलावा अब यहाँ पर हुआ क्या, दो ग्रुप बन गए हैं बौद्ध भिक्षुओं के और उनमें से एक ग्रुप ऐसा है जो इन सारी बातों का फेवर कर रहा है, यानी कि वो किस चीज के फेवर कर रहे हैं कि हमें आरामदायक बिस्तर पर सोने की अनुमति भी दी जाए, हमें छाछ पीने की अनुमति दी जाए, और अगर हमें कोई सोने चांदी का दान दे रहा है ना तो हमें उस दान को ग्रहण करने की भी अनुमति दी जाए। एक ग्रुप ऐसा है जो इन सारी बातों को फेवर कर रहा है, जबकि दूसरा ग्रुप यहाँ पर ऐसा रहेगा जो इन सारी बातों का विरोध कर रहा है। क्यों? क्योंकि उनका मानना यह है कि जो महात्मा बुद्ध ने कहा है, जो महात्मा बुद्ध ने रास्ता दिखाया है, जो सिद्धांत, जो नियम उन्होंने बताए हैं, हमें सिर्फ उन्हीं बातों को फॉलो करना है, उनमें किसी तरह का चेंज नहीं करना है। यानी कि यहाँ पर दो ग्रुप बन गए हैं, एक ऐसे हैं जो थोड़ा बहुत परिवर्तन चाहते हैं, जबकि दूसरा ग्रुप ऐसा है जो बिल्कुल भी परिवर्तन नहीं चाहता है। यहाँ पर जो ये कह रहा है कि जो महात्मा बुद्ध बोल के गए हैं हमें उसी रास्ते को फॉलो करना है, यानी कि जो महात्मा बुद्ध ने कह दिया है वही हमारे लिए पत्थर की लकीर है, हमें उसमें किसी भी तरह का चेंज नहीं करना है।
तो दूसरी संगीति के दौरान ही क्या हुआ, इन सिद्धांतों को लेकर, इन नियमों को लेकर बौद्ध भिक्षुओं में मतभेद हुआ और यहीं पर एक विभाजन भी हो गया था। तो किस तरह से विभाजन हुआ, कौन-कौन से भिक्षु थे, कौन से ग्रुप को कौन लीड कर रहा था, ये बातें आप लोगों ने यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो अगर हम बात करें पूर्वी भिक्षुओं के बारे में, तो यहाँ पर पूर्वी भिक्षु जो रहेंगे इनमें कौन से आएंगे, तो इनमें आएंगे हमारे पास पाटलिपुत्र और वैशाली के भिक्षु, ठीक है। और इनको कौन यहाँ पर लीड कर रहा है, नेतृत्व कौन कर रहा है पूर्वी भिक्षुओं का, तो वो रहेंगे हमारे पास महाकश्यप। और इनका प्रधान केंद्र कौन सा हुआ करता था, तो वो था मगध। इसके अलावा अगर हम बात करें पश्चिमी भिक्षुओं के बारे में, तो यहाँ पर कौशाम्बी और अवंती के भिक्षु रहेंगे। और इनको नेतृत्व कौन कर रहा है, तो इनका नेतृत्व कर रहे हैं महाकच्चायन। और ये जो महाकच्चायन थे ये अवंती के निवासी थे। और इसके अलावा थेरवादियों की जो प्रधान पीठ रहेगी यहाँ पर, वो कहाँ पर रहेगी, तो वो रहेगी कश्मीर में। तो अब यहाँ पर हम बोल सकते हैं ये वाले जो थे ये हमारे पास कौन रहेंगे, ये हमारे पास रहेंगे परिवर्तनवादी, जो थोड़ा बहुत चेंज चाहते हैं, ठीक है। आ, अपनी समझ के लिए आप यहाँ पर ये वर्ड यूज कर सकते हैं कि ये कौन हुए यहाँ पर, परिवर्तनवादी हुए। जबकि ये वाले जो भिक्षु है इनको हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पर, इनको हम बोल सकते हैं अपरिवर्तनवादी। ये वो है जो कहते हैं कि महात्मा बुद्ध ने जो कहा है हमें सिर्फ उसी रास्ते पर चलना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि ये जो परिवर्तनवादी थे, जो थोड़ा बहुत चेंज चाहते थे, इन्हीं को आगे चलकर क्या बोला गया है, महासांघिक या सर्वास्तिवादी ये कहलाए हैं। इनको क्या बोला जाएगा, जब विभाजन हुआ तो ये ग्रुप क्या कहलाया, इसको बोला गया महासांघिक, या इन्हीं को क्या बोला गया, सर्वास्तिवादी बोला गया है। जबकि ये जो दूसरा ग्रुप है इनको क्या बोला गया है, यहाँ पर थेरवादी बोला गया है, या इन्हीं को बोला गया है स्थविर भी। थेरवादियों से यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बौद्ध धर्म के सबसे पुरानी शाखा कौन सी मानी जाती है, और ये पेपर में क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो बौद्ध धर्म की सबसे पुरानी शाखा यहाँ पर कौन रहने वाली है, वो रहेगी थेरवादी। तो ये रहेंगे यहाँ पर सेकेंड बौद्ध संगीति से रिलेटेड कुछ एक इंपॉर्टेंट से पॉइंट्स। अब चलेंगे हम थर्ड बौद्ध संगीति की तरफ। तो थर्ड बौद्ध संगीति की अगर हम बात करें तो तीसरी बौद्ध संगीति कहाँ पर बुलाई गई है, तो तीसरी बौद्ध संगीति बुलाई गई है पाटलिपुत्र में, और कहाँ पर, अशोका राम विहार में, अशोका राम विहार में तीसरी बौद्ध संगीति बुलाई गई है, ठीक है। फिर अध्यक्ष कौन रहेंगे तीसरी बौद्ध संगीति के, तो तीसरी बौद्ध संगीति में अध्यक्ष रहेंगे यहाँ पर मोगलीपुत्र तिस्स।
तीसरी बौद्ध संगीति में अध्यक्ष कौन थे? मोगलीपुत्र तिस्स थे। शासक कौन थे? तो यहाँ पर रहेंगे मौर्य वंश के महान सम्राट अशोक। तीसरी बौद्ध संगीति का जब आयोजन किया गया था तो उस टाइम पर रूल कौन कर रहे थे, कौन शासक थे? तो वहां पर रहेंगे अशोक। और अशोक के संरक्षण में ही तीसरी बौद्ध संगीति यहाँ पर बुलाई गई थी। अब खास बात क्या रहेगी यहाँ पर तीसरी बौद्ध संगीति से रिलेटेड? तो तीसरी बौद्ध संगीति में ही लिखा गया है त्रिपिटक का तीसरा भाग, यानी कि अभिधम्म पिटक की जो रचना की गई है वो कौन सी संगीति के दौरान की गई है? अभिधम्म पिटक लिखा गया है थर्ड बौद्ध संगीति के दौरान। और यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि अभिधम्म पिटक का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग बताया जाता है जिसका नाम क्या है? कथावथु। तो कथावथु जो है ये अभिधम्म पिटक का भाग रहेगा। और इस कथावथु की रचना किसने की है, किसने लिखा है कथावथु को? तो कथावथु लिखा गया है मोगलीपुत्र तिस्स के द्वारा। तो ये है थर्ड बौद्ध संगीति। नेक्स्ट हम बात करेंगे लास्ट बौद्ध संगीति के बारे में जो कि हुई है पहली शताब्दी ईस्वी में। तो चौथी बौद्ध संगीति जो है ये पहली शताब्दी ईस्वी में बुलाई गई है। कहाँ पर बुलाई गई थी? तो ये संगीति हुई है कश्मीर के कुंडलवन में। कश्मीर के कुंडलवन में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया है। अब इस संगीति की अध्यक्षता किसने की है? तो यहाँ पर जो अध्यक्ष होंगे वो रहेंगे वसुमित्र। लेकिन चौथी बौद्ध संगीति की एक और खास बात है। खास बात क्या है कि चौथी बौद्ध संगीति के दौरान एक विशेष अतिथि भी बुलाए गए थे और उन्हें बना, बनाया गया था यहाँ पर इस बौद्ध संगीति का उपाध्यक्ष। तो कौन रहेंगे चौथी बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष? तो आपने ध्यान रखना है, अगर आपसे पूछा जाए उपाध्यक्ष कौन है या फिर अगर आपसे पूछा जाए विशेष अतिथि कौन है, तो वो रहेंगे अश्वघोष। अश्वघोष चौथी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष रहेंगे। इसके अलावा चौथी बौद्ध संगीति जब हुई थी तो शासक कौन थे, किसके संरक्षण में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? तो शासक रहेंगे यहाँ पर कुषाण वंश के सबसे महान शासक जिनका नाम है कनिष्क। कनिष्क रहेंगे यहाँ पर। और कहते हैं कनिष्क ने अपने गुरु पार्श्व की सलाह से ही यहाँ पर चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया हुआ था। अब हम बात करेंगे कि चौथी बौद्ध संगीति में क्या खास बात हुई थी। तो आपने ध्यान रखना है कि चौथी बौद्ध संगीति के दौरान ही त्रिपिटकों पर आधारित एक ग्रंथ लिखा गया था और उस ग्रंथ का नाम है विभाषा शास्त्र। और ये विभाषा शास्त्र किसने लिखा है, कौन है विभाषा शास्त्र के लेखक? तो इसे लिखा गया है वसुमित्र के द्वारा ही। इसके अलावा अगर आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बौद्ध धर्म का स्पष्ट रूप से विभाजन दो भागों में, हीनयान और महायान में कब हुआ है, तो आपने ध्यान रखना है कि बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान और महायान में जो हुआ है वो हुआ है चौथी बौद्ध संगीति के दौरान ही।
अब दूसरी संगीति में हम लोगों ने जो देखा सर्वास्तिवादी जो हुआ करते थे वही अब क्या कहलाए यहाँ पर, तो उनको बोला जाएगा अब महायानी। और जबकि जो थेरवादी होंगे उन्हीं को अब यहाँ पर क्या कहा जाएगा, तो वो होंगे यहाँ पर हीनयानी। यानी कि बौद्ध धर्म का अगर आपसे पूछा जाए स्पष्ट रूप से विभाजन कौन सी संगीति के दौरान हुआ है, तो कौन सी संगीति रहेगी, वो रहेगी यहाँ पर चौथी बौद्ध संगीति। तो ये थी बौद्ध धर्म की चार संगीतियां। आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा होगा, तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल APC Academy को। धन्यवाद।